फिल्म पद्मावत में रानी पद्मावती का किरदार निभाने के बाद अब एक बार फिर अपनी अगली फिल्म की तैयारियों में दीपिका पादुकोण जुट गई है और इस फिल्म में भी वो एक बार फिर रानी बनेंगी, लेकिन इस बार उनका अंदाज पूरी तरह से अलग होगा। दरअसल दीपिका जल्द ही सपना दीदी की बायोपिक में नजर आएंगी और उनकी इस फिल्म का नाम रानी है। दीपिका अपनी इस फिल्म के लिए जमकर तैयारी कर रही है। बता दें कि इस फिल्म में दीपिका एक डॉन की भूमिका में दिखाई देंगी और इस वजह से वो अपनी फिटनेस पर भी काफ़ी ध्यान दे रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दीपिका फिल्म में सपना दीदी अक्का रहीमा खान के किरदार में नजर आएंगी। बता दें, रहीमा खान 80 के शुरुआती दौर में मुंबई की माफिया क्वीन थी। एक सोर्स के मुताबिक दीपिका ने अभी से ही अपने किरदार को लेकर तैयारी शुरू कर दी है और वो खुद को सपना दीदी जैसा लुक देने की पूरी कोशिश कर रही है। इस फिल्म की शूटिंग मार्च में मुंबई में शुरू होगी। पद्मावत के बाद दीपिका को डॉन के लुक में देखना फैंस काफ़ी पसंद करेंगे। बता दें कि इस फिल्म में दीपिका के साथ इरफान खान भी अहम भूमिका निभाते नजर आएंगे। फिल्म में इरफान दीपिका के पति का किरदार निभाएंगे और वो भी एक गैंगस्टर के रूप में दिखाई देंगे। गौर करने वाली बात है कि इरफान खान और दीपिका पादुकोण इससे पहले फिल्म पीकू में भी साथ नजर आ चुके हैं और पीकू में दोनों की जोड़ी को काफ़ी पसंद किया गया था। दोनों की पिछली फिल्म को ध्यान में रखते हुए फैंस एक बार फिर दोनों को साथ देखने के लिए बेताब हैं। दोनों की इस फिल्म का नाम रानी है और फिल्म का निर्देशन विशाल भारद्वाज कर रहे हैं। इस फिल्म को इस साल अक्टूबर में रिलीज़ किया जा सकता है। और खबरों के लिए सब्सक्राइब करें बॉलीवुड जंक्शन।